आज बना रही हूँ मैं बहुत सारी परतों वाले क्रिस्पी खस्ता namakpare, जिन्हें आप महीने भर तक स्टोर कर सकते हैं। छोटी मोटी भूख हो या फिर चाय के साथ कुछ खाना हो या फिर सफ़र में ले जाना हो तो उसके लिए ये परफेक्ट नाश्ता है। आसान सी रेसिपी के साथ कुछ ही मिनटों में बनके तैयार हो जाता है। तो रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले ले रही हूँ मैं चार कप मैदा। आप अपने हिसाब से क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और एक बड़ी सी परात में इसे छान लेंगे। छानना ज़रूरी है, छानने से वॉल्यूम बनता है और आपकी जो मठरी है वो बहुत खस्ता बनेगी। आप इसे आटे से भी बना सकते हैं या फिर आधा आटा और आधा मैदा लेकर के भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे छान लिया है और छानने के बाद अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे चार कप में एक चम्मच नमक डाला है और सफिशेंट है इतना। और इसके बाद डालेंगे अजवाइन। तो यहाँ आधा चम्मच मैंने अजवाइन ली है, उसको इस तरह से हाथों के बीच में क्रश करके डालेंगे और आधा चम्मच ही मैंने इसमें कुटी हुई काली मिर्च डाली है। और अब इस तरह से पहले इन तीनों को मिक्स कर लेंगे सूखा ही, ताकि अच्छे से पूरे आटे में मिक्स हो जाए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे मोयन। तो मोयन के लिए मैंने तेल यूज़ किया है, आप चाहें तो घी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ कप ऑयल। और तेल इतना डालना है कि अच्छे से मुट्ठी बनने लग जाए, तभी तो हमारे जो namakpare हैं वो खस्ता बनेंगे। यहाँ मैंने तेल को अच्छे से मिक्स कर लिया है और मुझे यहाँ पे तेल थोड़ा कम लग रहा है, मुट्ठी भी देखिए अच्छे से नहीं बन पा रही है। तो मैं यहाँ पे तीन चम्मच यानी तीन बड़े चम्मच तेल और डाल रही हूँ। ये कप मेजरिंग कप है जिससे मैंने मैदा नापा था, उसी से मैंने ये ऑयल नापा है। तो वन फोर्थ कप प्लस तीन बड़े चम्मच ये मैंने इसमें ऑयल डाला है। अब अच्छे से मिक्स करके और इसे हम गूंदेंगे। यहाँ पे आपको सेमी सॉफ्ट आटा लगाना है, ना ज़्यादा सख्त होना चाहिए ना ही ज़्यादा नरम होना चाहिए। तो बस पानी डालते जाइए, नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी डालना है और इसे हम हल्के हाथों से गूंदते जाएंगे। आज हम यहाँ पे लेयर्ड मठरी यानी बहुत सारी परतों वाली मठरी बना रहे हैं, तो उसके लिए क्या करना है तो रेसिपी आप पूरी देखिएगा। बहुत ही खस्ता और टेस्टी बनते हैं ये वाले namakpare, इसलिए आज मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ, फटाफट से ख़त्म हो जाते हैं। तो ये देखिए आटे को मैंने गूंद लिया है हल्के हाथों से और ज़्यादा गूंदना नहीं है, बस हल्के हाथ से इस तरह से इकट्ठा करके मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा रही हूँ ताकि जो है ऊपर का ये जो परत है वो सूखे नहीं। और इसे हम ढक के रख देंगे करीब 20 से 25 मिनट के लिए। उसके बाद हम इसे वापस से गूंदेंगे। अब यहाँ एक बोल में डाल रही हूँ मैं दो चम्मच मैदा। आप यहाँ पे कॉर्नफ्लावर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें डालेंगे इतना तेल कि अच्छे से इसका पेस्ट बन जाए। तो पहले मैं दो चम्मच डाल रही हूँ और ये देखिए अभी मिक्स नहीं हो रहा है अच्छे से, तो दो चम्मच और डाल लेते हैं। तो इस तरह से हमको एक स्लरी तैयार करनी है, यानी कि एक साटा तैयार करना है, जिससे हमारी जो मठरी है वो लेयर्ड बनेगी, बहुत सारी परतें बनेंगी। तो देखिए 20 मिनट हो चुके हैं, आटा एकदम अच्छे से सेट हो गया है। इसे एक बार अच्छे से मल लेते हैं दोबारा, ज़्यादा नहीं गूंदना है। अच्छे से मलने के बाद इसके हम कर लेंगे तीन या चार, जैसे भी आपको इजी लगता है। तो मैं यहाँ इसके तीन भाग कर रही हूँ, आप चार भी कर सकते हैं। और हमको परत वाली बनानी है तो एक पोर्शन हम लेंगे और उससे हम इसे बेलेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से इसको मल करके कोई क्रैक्स आते हैं तो आने दीजिए, क्योंकि इससे बहुत ही खस्ता बनेगी और लेयर्स आपकी ज़्यादा बनेंगी। कि ज़्यादा नहीं मसलना है आपको, ज़्यादा नहीं इसको गूंदना है। तो देखिए मैंने इसको बेल लिया है इस तरह से। ज़्यादा पतला भी नहीं करना है आपको, तो ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। और अब हम इसके ऊपर लगाएंगे साटा। तो जो हमने स्लरी तैयार करी थी तेल की और मैदा की, वो इसमें लगानी है। थोड़ी थोड़ी लगाइए और हाथों से इसको अच्छे से फैला दीजिए। पूरे इस पे जो हमने बेला है इसको पूरे से फैला दीजिए। और इसके ऊपर हम छिड़क देंगे सूखा मैदा। सूखा मैदा ज़रूर छिड़कें आप, वरना ये जो परत है वो अलग-अलग खुल नहीं पाएगी। तो इस तरह से सूखा मैदा छिड़क देंगे और इसे पलटना है। अब किस तरह से पलटना है, देखिए जो मैंने ये रेक्टेंगल बनाया है तो लंबी तरफ से मैं इसको दो बार पलट रही हूँ, ये देखिए इस तरह से। और अब इधर से लंबाई की तरफ से भी इसको पलट देना है, लेकिन उससे पहले लगाएंगे हम वापस से साटा और जो ये स्लरी तैयार करी थी, और इसको भी हम हाथ से एक बार फैला देंगे। तो जितनी बार भी आप साटा लगा करके इसको फोल्ड करते जाएंगे उतनी ही आपकी परतें बनेंगी। तो मैंने इसे सिर्फ चार बार फोल्ड किया है, उसी में बहुत अच्छी परतें बन जाती हैं। आप सूखा मैदा छिड़क करके इस तरह से दोनों तरफ से फोल्ड कर देंगे। ध्यान रहे एक के ऊपर एक नहीं करना है, इसी तरह से बीच तक इसको फोल्ड करना है। अब एक बार फिर से मैं इसे बेल रही हूँ, लंबा लंबा ही बेलना है ध्यान से। ये देखिए इस तरह से। आप साइज़ के अकॉर्डिंग छोटी बड़ी बनाना चाहते हैं तो छोटा पोर्शन लीजिए और उसको कम फैलाइए, तो आपकी जो मठरी है वो छोटी बनेगी। आप ऐसे भी कर सकते हैं। तो अब देखिए मैंने इस पर फिर से ये लगा दिया है साटा और फिर फैला करके और फिर से इस पर मैदा छिड़क देंगे। तो जितनी परतें आप बनाना चाहते हैं उतनी बार फोल्ड कीजिए और आपकी परतदार जो है मज़ेदार क्रिस्पी ये जो मठरी है वो बनके तैयार हो जाएगी। अब लास्ट टाइम मैं इसको फोल्ड कर रही हूँ, तो देखिए एक बार फोल्ड किया है और दूसरी बार फोल्ड करने से पहले मैं इस पर किनारे पे पानी लगा रही हूँ, ताकि जो मठरी है वो जब हम फ्राई करें तो खुले नहीं, नहीं तो खुल करके पूरी फैल जाएगी, फिर मज़ा नहीं आएगा। तो इस तरह से आप पानी से चिपका दीजिए, फिर जो इसकी परतें हैं वो खुल नहीं पाएंगी, सिर्फ खुल के मतलब अंदर से खुलेगी, पूरी बिखरेगी नहीं। और एक बार फिर से एक बार बेलन चला दीजिए जितनी आपको मोटी चाहिए, बस ज़्यादा भी नहीं पतली करनी है वरना लेयर्स आपस में चिपक जाएंगी और फिर परतदार नहीं बनेगी मठरी। अब इसको काट लेते हैं हम।
तो जितनी भी चौड़ी आप जान काटना चाहें काट सकते हैं, ज़्यादा चौड़ी भी टूट जाती हैं क्योंकि जब हम तलते हैं तो तलते वक्त ही बहुत सॉफ्ट होती हैं। तो ये देखिए मैंने करीब आधा पौना इंच की चौड़ी काटी है पट्टी और आप देख सकते हैं लेयर्स किस तरह से दिख रही हैं। तो आप सारी इस तरह से काट लें और इसको डायरेक्ट तेल में डाल लें। ये देखिए, तो इस तरह से काटते जाएं और तेल मैंने पहले ही गरम रख दिया था। तो यहाँ पे आपको मीडियम हॉट चाहिए। देखिए मैंने एक छोटा सा टुकड़ा डाल के देखा है तो ये अच्छे से गर्म हो चुका है। ज़्यादा गर्म भी नहीं है तो बिल्कुल हल्का गर्म भी नहीं चाहिए, ये मीडियम हॉट आपका ऑयल होना चाहिए। ये देखिए, और इसमें डाल करके जब ये ऊपर आ जाएं तो आप फ्लेम को कम कर दीजिए और फिर धीमी धीमी आंच पे इनको फ्राई होने दीजिए। एक बार हिला दें ताकि ये नीचे चिपके नहीं और इनको अच्छा सा सुनहरा कलर नहीं आ जाता तब तक आप इन्हें सेकिएगा। अब पलटते वक्त भी आप इसे ध्यान से पलटें क्योंकि इस वक्त ये बहुत सॉफ्ट हैं, टूट जाएंगी। तो ध्यान से धीरे से इनको पलटिए और थोड़ी देर बाद इनको फिर चेक करिए। तो करीब आपकी ये सात से आठ मिनट या नौ मिनट तक आराम से धीमी धीमी आंच में पकती रहेंगी, तलती रहेंगी और बढ़िया सी क्रिस्प हो जाएंगी और एकदम खस्ता बन के तैयार होंगी।
सादा namakpare तो आप बनाते ही रहते होंगे, एक बार इस तरह से लेयर वाले namakpare बना के देखिएगा, बहुत ही अच्छे लगते हैं और एकदम मुंह में ले जाते ही एकदम क्रिस्प, मतलब इतने खस्ता होते हैं कि टूट जाते हैं और मज़ेदार लगते हैं। आप सफ़र में ले जाएं इन्हें बना करके या फिर चाय के साथ इसका मज़ा ले सकते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं ये चाय के साथ। तो देखिए एक बैच मैंने निकाल लिया है और देखिए कितना अच्छा कलर आया है। आप ज़्यादा तेज़ कर देंगे ना आँच को एक बार पकने के बाद तो ये बहुत ज़्यादा ब्राउन हो जाएंगे, इसलिए एक बार जब ऊपर आ जाए तो धीरे-धीरे आंच में इनको पकाते रहिए। ये देखिए कितनी खस्ता बनी है और आधा किलो आटे में यानी चार कप में आप देख सकते हैं कितनी सारी बनके तैयार हुई है। एकदम खस्ता, एकदम कुरकुरी, देखते ही मुंह में पानी आ जाए। बस एक के बाद एक उठा के खाते जाइए। तो रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। फिर मिलूंगी, बाय बाय।